हेलो दोस्तों, मैं सफ़ी सर आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल Aafiya chemistry point में। आप सभी को नमस्ते। आज के वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, जीके जीएस के 15 ऐसे क्वेश्चंस के बारे में आप लोग को बतलाने वाले हैं जो सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए क्या है बाबू, इंपॉर्टेंट है। जैसे बीएसएससी हो गया आपका, बीपीएससी हो गया, एसएससी हो गया, बैंक हो गया, रेलवे हो गया, ये सारे परीक्षाओं के लिए ये 15 क्वेश्चन जो आज के वीडियो में आप लोग को बतला रहे हैं बाबू, वेरी वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन आपका है, मिर्गी बीमारी प्रभावित करता है, यानी मिर्गी बीमारी प्रभावित करता है। वहां पे आपका चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा बाबू, जिस ऑप्शन में आपका तंत्रिका तंत्र होगा वही आपका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि आप सबको मालूम होना चाहिए मिर्गी बीमारी प्रभावित करता है, क्या प्रभावित करता है, तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। तो जिस ऑप्शन में आप तंत्रिका तंत्र देखोगे वही आपका सही जवाब हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तंत्रिका तंत्र हो जाएगा। इस बात को आप याद रखना, मिर्गी बीमारी प्रभावित करता है, तंत्रिका तंत्र को करता है। क्वेश्चन नंबर दो की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आपका है बाबू, किस नदी को, किस नदी को बिहार का आंसू कहा जाता है? आप सबको मालूम होना चाहिए, कोसी नदी को बिहार का आंसू कहा जाता है। किस नदी को बिहार का आंसू, किस नदी को बिहार का आंसू कहा जाता है? आप सबको मालूम होना चाहिए, कोसी नदी को बिहार का आंसू नदी कहा जाता है। तो आपका हो जाएगा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा कोसी नदी हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू, कोसी नदी हो जाएगा। जिस ऑप्शन में आप कोसी देखोगे समझ जाना वही आपका बिल्कुल सही जवाब है, वही आपका बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन आपका है, किस नदी को बिहार का आंसू कहा जाता है? याद रखना बाबू, कोसी नदी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर तीन आपका है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश है, आप सबको मालूम होना चाहिए। जिस ऑप्शन में आपका दिल्ली होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही जवाब क्या हो जाएगा बाबू, दिल्ली हो जाएगा। याद रखना ऑप्शन वहां पे चार दिया हुआ रहेगा, जिस ऑप्शन में आपका दिल्ली होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब है। आप सबको मालूम होना चाहिए सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो आप सबको मालूम हो जाना चाहिए दिल्ली है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार भी आपके लिए very very most important question है बाबू। क्वेश्चन आपका है, एक राष्ट्र एक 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 नेता, एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? आप सबको मालूम होना चाहिए, हिटलर ने दिया था, हिटलर ने दिया था। जिस ऑप्शन में आपका हिटलर होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था बाबू? याद रखना हिटलर ने दिया था, याद रखोगे हिटलर ने दिया था। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? हिटलर हो जाएगा, हिटलर हो जाएगा। याद रखना क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब क्या हो जाएगा? हिटलर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच भी आपके लिए very very most important question है। ऐसे भी ये क्वेश्चन का आंसर आप सबको पता होगा। रेगिस्तान का जहाज किस जानवर को कहा जाता है? आप सबको मालूम है बाबू, रेगिस्तान के जहाज किस जानवर को कहा जाता है? ऊंट। जिस ऑप्शन में होगा वही आपका सही जवाब है। ऊंट को, ऊंट जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर पांच का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऊंट हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? ऊंट हो जाएगा। याद रखना बाबू, आपका क्या हो जाएगा? ऊंट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऊंट। चलिए <coughs> पांच कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर छह की ओर चलते हैं बाबू। क्वेश्चन नंबर छह आपका है, कागज का आविष्कार करने वाले देश का नाम क्या है? कागज का आविष्कार करने वाले देश का नाम क्या है? अब सबको मालूम होना चाहिए कागज का आविष्कार करने वाला देश का नाम क्या है, वह कौन सा देश है जिन्होंने कागज का आविष्कार किया। वहां पे चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा बाबू, जिस ऑप्शन में आपका चीन होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पे हम चीन लिख देते हैं, चीन इनका बिल्कुल सही जवाब है। याद रखना जिस ऑप्शन में चीन होगा वही आपका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर छह आपका है बाबू, कागज का आविष्कार करने वाला देश का नाम क्या है? चीन है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका छह कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात भी आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, कई बार ये वाला क्वेश्चन जो है प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर सात आपका है, एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है, यानी कौन सा राज्य में स्थित है? एलोरा एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है, यानी किस राज्य में स्थित है? अब सबको मालूम होना चाहिए, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में एलोरा की गुफाएं स्थित है। एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। जिस ऑप्शन में महाराष्ट्र होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सात कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर आठ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ आपका क्या है? कपिल वस्तु का संबंध किस व्यक्ति से है? कपिल वस्तु का संबंध किस व्यक्ति से है? यही आपका क्वेश्चन है बाबू। वहां पे आपका चार ऑप्शन दिया होगा, जिस ऑप्शन में आपका गौतम बुद्ध से होगा वही आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गौतम बुद्ध से हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू? गौतम बुद्ध से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, कपिल वस्तु का संबंध किस व्यक्ति से है? गौतम बुद्ध से है। क्वेश्चन नंबर नौ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ भी आपका अच्छा क्वेश्चन है, तगड़ा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नौ आपका है बाबू, क्या है? दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? दुनिया में, विश्व में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? तो याद रखना मानसिन राम मेघालय, मानसिन राम मेघालय। इनका सही जवाब क्या हो जाएगा? मानसिन राम मेघालय। याद रखना बाबू, दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? मानसिन राम मेघालय। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस भी कई बार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है बाबू। क्वेश्चन नंबर दस आपका है, भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है? भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है? अब सबको मालूम है, क्या मालूम है? रेड क्लिफ रेखा, रेड क्लिफ रेखा। याद रखना रेड क्लिफ रेखा के नाम से पुकारी जाती है। भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है? तो रेड क्लिफ रेखा के नाम से पुकारी जाती है। क्वेश्चन नंबर दस का भी आंसर हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह भी अच्छा क्वेश्चन है बाबू, जबरदस्त क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है? संसार का सबसे बड़ा पक्षी है, संसार का सबसे बड़ा पक्षी है, किसको नहीं पता है? आपको भी पता है। इनका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शुतुरमुर्ग हो जाएगा। जिस ऑप्शन में शुतुरमुर्ग होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब है। संसार का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है बाबू? शुतुरमुर्ग है। क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर बारह का बारह आपका है, भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, जिस ऑप्शन में हाइड्रोजन होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब है। भविष्य का ईंधन हम लोग हाइड्रोजन को कहते हैं और हाइड्रोजन का संकेत H होता है, इनका क्या हो जाएगा? H हो जाएगा, ठीक है, हाइड्रोजन हो जाएगा। भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहा जाता है, जिस ऑप्शन में हाइड्रोजन होगा वही आपका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह बारह कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह आपका है बाबू, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध का बचपन गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? किसको नहीं पता है? सबको पता है, सिद्धार्थ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिद्धार्थ हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह आपका है, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? यह भी क्वेश्चन कई बार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा गया है बाबू। हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? सबको मालूम है, मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है, मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। जिस ऑप्शन में मेजर ध्यानचंद होगा वही आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। याद रखना बाबू, <clears throat> हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू। क्वेश्चन आपका है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? किसको नहीं पता है? सबको पता है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। इनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर होता है हो जाएगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस। क्वेश्चन आपका है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस। इनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जिस ऑप्शन में नेताजी सुभाष चंद्र बोस होंगे वही आपका बिल्कुल सही जवाब है। आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा बाबू? आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, ठीक है। चलिए आज का वीडियो यहीं से समाप्त करते हैं, धन्यवाद।